कि मेलो दोस्तों अपर स्वागत है हमारे चैनल टेक्निकल पर्श मोवर में आज हम बात करेंगे यह गून के बारे में सुनने में अजीब सा लग रहा है कि गून की बारे में बात कर रहे हैं लेकिन हम स्टार्ट करते हैं गून का साइट पिक नेम देखते हैं राइजो इसके बारे में पूरा डुटिल में की क्या है और कैसे हमारे लिए नुपसान दायक है तुछ लिए दूस्तों अजीए अच्छी तरह से सूखे एवं ठंडे होना चाहिए दूसरा अनाज में किसी भी प्रकार का संक्रमण नहीं होना चाहिए तिसरा दाने बहुत कम नमी वाले स्थान पर बंडारित करना चाहिए और नमी से दूर रखना चाहिए जोता बंडारित स्थान पर वर्षा आदी का पानी नहीं प्रेविस करना चाहिए पांचवा बंड ग्रामर शेतरों में बहंडारी त्सथानों के दरवाजे क्योड़कियों आधि धूप वाले दिनों में खोल देना चाहिए शाथमा च्छती क्रस्त एवं तूटे बैग आधी को तुरंद बदल देना चाहिए आठ्वा भंडारीत इस्थान पर कुछ हवा का प्रवेश रहना चाहिए इसका नियंत्रड हम देखते हैं नवाद बड़ी भंडारीत इस्थानों पर समय समय पर साफ सफाई करना चाहिए